हम इंटीग्रेटेड फार्म क्रिएट करने की कोशिश की है हमने। कि देखिए, हमारे पास गाय हैं, गाय दो किस्म की हैं, होलस्टीन हैं, देसी गाय भी हैं, हमारे पास बकरियां हैं, हमारे पास मुर्गियां हैं, हम सब्ज़ी भी करते हैं, हम ऑर्चर्ड भी तो आपने देख लिया लगा रहे हैं, हम हम कन्वेंशनल खेती भी करते हैं।
भाइयों, आपके लिए खेती से जुड़ी हुई वीडियोस हम लंबे समय से लेकर आ रहे हैं। इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए आज आपको मिलवाएंगे एक ऐसे किसान से जिनकी उम्र तिरासी साल है। तिरासी साल की उम्र में उन्होंने खेती के अंदर ऐसा कर दिखाया है कि शायद नॉर्मल किसान सोचे भी ना। जो युवा हैं, अगर कोई इंस्पिरेशन देखे तो वो उनके लिए इंस्पिरेशन हो सकते हैं। खेती के अंदर वो ऐसी चीज कर रहे हैं जो फ्यूचर की खेती आप उसे कह सकते हैं। उसी चीज की जानकारी के लिए चलिए मिलते हैं गिल जी से। नमस्कार सर।
नमस्कार।
सर, जो सामने से किसान भाई देख रहे हैं, एक छोटा सा परिचय दे दीजिए आप अपना।
देखिए, छोटा सा परिचय तो ये है कि मैं किसान हूँ, मगर मैंने अपनी जो किसानी का धंधा करता हूँ, मैं उसको थोड़ा सा जो ट्रेडिशनल खेती है उससे थोड़ा सा बाहर निकल के करने की कोशिश करता हूँ। जैसे कि पंजाब में आपने देखा होगा कि लोग बाग जितने किसान हैं सब धान और गेहूं के साइकिल में फंसे हुए हैं। सो I have मैं दो मैं वो वो खेती भी करता हूँ, मगर उससे थोड़ा बाहर निकलने की भी कोशिश की है कि जितनी दूसरी सपोर्टिंग या या डाइवर्सिफाइंग का सवाल है, मैं वो भी करता हूँ कि छोटी छोटी खेती जो है मैं हर एक हर किस्म की करता हूँ। सिर्फ मैं गेहूँ और और चावल के चक्कर में नहीं हूँ।
अब सर, इसमें जैसे आपने बताया कि सारी चीज़ें हैं, लेकिन जिस जगह पे हम खड़े हैं और पीछे ये एक गांव के हिसाब से तो बड़ा सुंदर सा और अच्छा सा दिखने वाला यहाँ पे चीज़ें हैं, तो ये आपका ही घर है या आप इसे किस तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं वो भी मुझे बताइए।
<laughs> वो कहते हैं कि छोटे से घर में देखे थे ख्वाब महलों के कभी, अब महलों में हैं तो ख्वाब में घर देखे। अब हमने ज़िंदगी बहुत घूम घाम के देख ली, गांव से आए थे तो बहुत ज़िंदगी घूम घाम के देख ली, मगर फिर घूम घाम के बुद्धू घर को आ गया। हमने इसको एक गांव वाला घर बनाया है, थोड़ी हम खेती करते हैं, जैसे आपसे बताया कि थोड़ा थोड़ा सारा काम करने की कोशिश करते हैं।
और उसमें अब लेटेस्ट ये है कि हम एग्रीकल्चर टूरिज़्म भी कर रहे हैं। एग्रीकल्चर टूरिज़्म में एक सिंपल बात है, how we have started and how we have thought about it is that if you have a five star facility at your home, then you go for holidaying and again land you in a hotel, you don't find much of the change there. But if you will come from that apartment culture to this culture, there is a change. From here life starts. लोग बाग आते हैं, हमारी गाय देखते हैं, बकरियां देखते हैं, कैसे करते हैं, विलेज लाइफ देखते हैं। अच्छी अच्छी कार में आएंगे और हमें बोलेंगे कि हमने ट्रैक्टर राइड लेनी है, हम वो, वो भी घुमा देते हैं।
एक बार सर आके देख लेते हैं एग्जैक्टली कि यहाँ पे किस तरीके से आप देते हैं, चल के बात कर लेते हैं। आइए।
आओ, आइए आइए।
तो सर जैसे ये तो हो गया रहने का यहाँ पे, अभी जो खाने का या वो सीन जो होता है, क्योंकि होटल में तो चलिए रेस्टोरेंट से आ गया या उससे, यहाँ पे खाने का किस तरीके से होता है?
हम्म। देखिए, we don't have any kind of regular restaurant over here. बड़ी सिंपल सी बात है कि जब हमने टूरिज़्म की बात की तो हमारे पास अभी हमने स्टार्ट किया है, सिर्फ दो साल ही हुए हैं। इसमें हमारे पास अभी दो ही कमरे हैं। दो कमरे जो हैं वो उसमें टूरिस्ट आते हैं हमारे पास, हमारे पास रहते हैं, कैसे एग्रीकल्चर होती है, कैसे विलेज लाइफ होती है, वो सब देखते हैं। सिंपल फार्मूला is this कि ये जो जिन गेस्टों ने आना होता है वो नेट पर ही ऑनलाइन अपनी बुकिंग करते हैं। जब हमारे रूम बुक हो गए, हमारे यहाँ हमारा घर जो है वो चंडीगढ़ में है, ये तो फार्म है, तो हमारे घर में जो शख्स खाना बना पकाता है उसको हम यहाँ ले आते हैं, वो गेस्टों को खाना बना के दे देता है। बस यही तो एक छोटी सी एफर्ट है।
मेरे ख्याल से ये पीछे जो भट्टी जल रही है ये शायद जो है किचन की जल रही है।
ये ये तंदूर है, ये ओपन जो है ना, ये तंदूर है। अभी अभी भी आज भी हमारे पास थोड़े गेस्ट हैं, इनको ए, ए, इसमें अभी ये रोटियां लगाएंगे, आपको भी खिलाएंगे। ये तंदूर है, this is the village life. वो देखिए चूल्हे हैं, बाहर हैं, ओपन किचन है। यही तो यही तो गांव की लाइफ है।
सर तो यहाँ पे जो ये फार्म है, जो खाने वाली चीज़ें हैं या वेजेस जिसे बोलें, तो कितनी वैरायटी इसकी यहाँ पे आपने लगाई हुई होगी?
उसमें ऐसे है कि हम अगर ये बात कहें ना, जो मेन पैटर्न है सब्जियों का और बाग का, वो ये है कि जितने किसान हैं जिनको सब्ज़ी उगानी होती है वो एक आइटम या दो आइटम लगाते हैं। सी कि जी किसी ने गोभी लगा ली, किसी ने मटर ही लगा ली, एक एकड़ दो एकड़ अपनी कैपेसिटी के मुताबिक, या किसी ने भिंडी लगा ली। हम, हमने, हमें वो पैटर्न तोड़ना होता है। अगर हम कहेंगे कि हमारे पास एक ही सब्ज़ी है तो वो हमारे पास जो हमारा ग्राहक है वो सेटिस्फाइड नहीं जाएगा। So we have to give him a basket full of vegetables. उसके लिए हमें थोड़ी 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 सब्ज़ी सब कुछ लगाना पड़ती है। आप यहाँ देखेंगे मेथे है, पालक है, आगे मटर लगा रहे हैं, और जितनी भी है लहसुन है, छोट थोड़ी थोड़ी सब्जियाँ हम सारी लगाते हैं, सो that जब हमारी सब्ज़ी तैयार हो तो हमारा जो ग्राहक है उसको बास्केट फुल मिल जाए।
और सर फ्रूट्स, जैसे यहाँ पे फ्रूट्स भी है तो वेजीज की बात हो गई, आपने फ्रूट्स भी अलग अलग तरीके के लगाए हुए हैं, वो हमें बताइए।
सेम पैटर्न है फ्रूट्स में भी ऐसे है कि कोई आदमी आम का बाग लगा लेगा, कोई आदमी अमरूद का बाग लगा लेगा, कोई, कोई दूसरा संतरे का लगा लेगा, माल्टे का लगा लेगा। मगर हमने इस ए, वन एकड़ में फेंसिंग करके कोशिश की है कि हर एक फ्रूट के चाहे चार पौधे हों चाहे दस पौधे हों, it is it is a multi variety orchard. उसमें का भी यही है कि हमारे हमारे गेस्ट को साल भर में कोई ना कोई फ्रूट मिलता रहे। This is a multi variety orchard.
अब सर अब आ जाते हैं जो मेन हमारे वैसे भी क्वेश्चन है, ये आपने बताया कि क्या क्या किया हो, इससे दूसरा जो अलग है, कोई जैसे अपने एग्रो टूरिज्म पे आए, एग्जैक्टली आप ए, खेती के अंदर ही कब आए, क्या आप पहले से करते आ रहे थे, एक वो क्वेश्चन आप बताइए सबसे पहले।
<laughs> ये तो ज़िंदगी ऐसे ही घूमते घामते निकल गई। पैदा तो किसान के घर में हुए थे, फिर इस ज़िंदगी में बहुत कुछ देखा, बाहर निकले, पढ़ाई करने चले गए, फिर थोड़ी देर सर्विस की, फिर थोड़ा बिजनेस भी किया, अब लौट के बुद्धू घर को आ गया, फिर खेती में ही आ गया हूँ।
अब सर और खेती, जैसे खेती है, खेती नॉर्मल कोई भी आया, आपने कहा बिजनेस भी किया, सारी चीज़ें, लोग बाग धान उगाना शुरू कर दिया, गन्ना उगाना शुरू कर दिया, ये जो एग्रो टूरिज्म का थॉट था या ये जो इसे एग्रीकल्चर को ब्रेक करने का थॉट था कि अलग से कुछ करें, वो आइडिया कैसे इम्प्लांट हुआ आपके दिमाग में, वो बताइए।
This is inborn idea. कैसे है कि सिंपल बात है कि जब हम ये देखते हैं कि लोग घूमने जाते हैं, डिफरेंट डिफरेंट जगह पर जाते हैं, तो वो डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें देखने की कोशिश करते हैं। किसी ने ताजमहल देखा है, किसी ने अच्छे मंदिर देखे हैं, कि कोई कोई जिसको मैंने पहले भी बताया कि कोई मेडिकल टूरिज़्म है कि कोई यहाँ इंडिया में बाहरले मुल्क से इलाज कराने आ जाते हैं, उसको भी मेडिकल टूरिज़्म बोलते हैं। कोई हरमंदर साहब माथा टेकने के लिए आते हैं तो उसको हम रिलीजियस टूरिज़्म बोल देते हैं। Why can't be agriculture tourism?
एग्रीकल्चर में भी हम काम करते हैं, कैसे खेती होती है, कैसे हम गाय को, बकरी को इनकी संभाल करते हैं, कैसे दूध होता है। जिन्होंने पाउच में ही दूध देखा है, वो आ करके हमें गाय को का दूध निकालते हुए देख के बहुत खुश होते हैं कि ऐसे कुछ लोगों को पता ही नहीं <laughs> होता कि गाय दूध देती है, कहाँ से दूध आता है। उन्होंने तो सारी ज़िंदगी भर पाउच में ही देखा है। सो हर चीज़ यहाँ यहाँ नई लगती है उनको।
सर यहाँ पे जैसे देखें तो और कौन कौन से पशु भी जो रखे हुए हैं या पक्षी रखे हुए हैं आपने, वो हमें बताइए।
वो ऐसे है कि आपको तो मैं पहले कह चुका हूँ कि हम इंटीग्रेटेड फार्म क्रिएट करने की कोशिश की है हमने। कि देखिए हमारे पास गाय हैं, गाय दो किस्म की हैं, होलस्टीन हैं, देसी गाय भी हैं, हमारे पास बकरियां हैं, हमारे पास मुर्गियां हैं, हम सब्ज़ी भी करते हैं, हम ऑर्चर्ड भी तो आपने देख लिया लगा रहे हैं, हम हम कन्वेंशनल खेती भी करते हैं, जैसे गेहूं है, धान है, हम गन्ना है, थोड़ा थोड़ा हम सारी खेती करने की कोशिश करते हैं।
अब सर जैसे ये जो गायें हैं, गाय का दूध हो गया या बकरे हो गए या किसी को अगर अंडा या मुर्गा चाहिए तो आप वो भी देते हैं क्या, वो भी बताइए।
देते हैं। हमारे पास गाय का दूध दो किस्म का है, देसी गाय का है, होलस्टीन गाय का है, बकरी का दूध है, ये सब हम बेचते हैं।
तो सर ये जैसे अगर कोई इसके अंदर मान लीजिए एक युवा है या कोई भी सोचता है कि अपना जीवन ही इसके अंदर चलिए डालते हैं, क्या एक इतना आसान भी है ये कि कोई आए? क्योंकि लोगों का एक रवैया ये है कि कोई भी चीज़ देखते हैं तो उसे ट्राई करने के लिए सोचते हैं कि इतना आसान भी है, तो कितना डिफ़िकल्ट हो सकता है और क्या सोच के एक माइंडसेट बना के आए इसके अंदर, वो बताइए।
आपका ये सवाल बहुत अच्छा है। मोस्ट ऑफ द पीपल जो जवान लड़के भी यहाँ आते हैं वो मुझसे ये कहेंगे कि बापूजी हम ऐसा कुछ करना चाहेंगे, कुछ ऐसा ही हो तो उसमें मज़ा आता है, मगर ऐसा करने में बहुत मेहनत करनी पड़ती है, माटी के साथ माटी होना पड़ता है। सो इम्पॉसिबल नहीं है। लोग बागों को खेती, आपने सुना होगा कि खेती is not a is not a profitable profession, but I can tell you for me खेती is a satisfying profession.
और सर जो गेस्ट हैं, एक ये भी आइडिया हो जाए कि गेस्ट क्या आसपास के एरिया से आते हैं, कहाँ कहाँ से गेस्ट आ जाते हैं, वो भी बता दीजिए सर।
उसके बारे में एक और बात है कि हमारे पास यहाँ दो वेज हैं एंटरटेन करने के। एक तो आपको बता दिया कि इको टूरिज़्म है, जैसे कि कमरे हैं, कमरे बुक होते हैं, जिस दिन बुक होते हैं उस दिन हम जो हमारे घर पर खाना बनाते हैं उनको ले आते हैं, उनको खाना बना के खिला देते हैं। हमारा कोई यहाँ रेगुलर रेस्टोरेंट नहीं है, मैं बता चुका हूँ। और दूसरा हमारा सिस्टम ये है कि कुछ लोग कभी कोई बर्थडे मनाने के लिए या कहीं कोई छोटी पार्टी करने के लिए, उसको दूसरे लफ्ज़ों में कह देते हैं कि डे स्पेंडिंग के लिए आते हैं। आज भी आपने देखा होगा कि कुछ लोग आए हैं जो डे स्पेंडिंग के लिए आए हैं। होटल में जाते हैं, अपना टेबल पर बैठते हैं, खाना खाते हैं, बिल देते हैं, उठ के घर को आ जाते हैं। यहाँ ऐसा सिस्टम नहीं है। हमारे यहाँ जो आते हैं हम उनको खाना खिलाते हैं, उनको जो एंटरटेनमेंट दूसरी या स्मॉल रिफ़्रेशमेंट मीन्स कि जितनी देर वो हमारे पास ठहरते हैं, जो कुछ वो खाने पीने को चाहें वो हम उनको प्रोवाइड करते हैं। So that is a day spending. The second thing is rooms. जो रूम्स में हमारे पास ज़्यादातर जो हमारा एक्सपीरियंस है तो दिल्ली एंड बियॉन्ड के जो गेस्ट हमारे पास आते हैं कि जैसे दिल्ली, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, ऐसे हमारे बड़े बड़े शहरों से आते हैं। तो मगर ये जो डे स्पेंडिंग वाले हैं वो लोकली आते हैं।
तो भाइयों, ये थी हमारी गिल जी से बात। जैसे आपने देखा कि कोई खेती को कैसे ट्रांसफॉर्म कर सकता है, कुछ उसके अंदर नया करने का एक जज्बा होना चाहिए। आप खेती को मुनाफे का सौदा, आप सेटिस्फाइंग जॉब की आपको शांति चाहिए, उसके लिए भी आप खेती के अंदर आ सकते हैं। लेकिन एक आपको इसमें ध्यान रखना होगा कि मेहनत एक मस्ट है। ऐसा नहीं है कि रातों रात चीज़ें बदल जाएगी। एक आपके पास फोकस होना चाहिए किसी चीज़ को रखने के लिए, करने के लिए। और अगर आपको यहाँ पे जो हंसाली फार्म है इसके बारे में जानना है, यहाँ पे आके visit करना है, आप नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर देख सकते हैं, सारी कॉन्टैक्ट डिटेल आपको वहाँ पे मिल जाएगी। ये वीडियो कैसी लगी आपको ये भी आप हमें कमेंट के अंदर बताइए। यहाँ पे वीडियो समाप्त करते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय किसान।